हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel civil design. Guys, इस वीडियो में आप देख सकते हैं हम बहुत ही शानदार आपके लिए प्लान लेकर आए हैं। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, ये आपका एक फोर फ्लैट apartment design किया गया है। ये ओनली रेंटेड पर्पस से किया गया है, जिसमें वन बी एच के के चार फ्लैट आपको मिलने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ तीस बाई साठ फीट के एरिया में, क्योंकि काफी शानदार होने वाला आज का वीडियो है। इसी प्लाट का इसी का सेम सेकंड ये वाला जो प्लान है, मैंने एक दूसरे वीडियो में बनाकर पूरा बताया है डिटेल में, उसका भी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, वहां पर जाके आप देख सकते हो। और उससे पहले आप इस वीडियो को देखते जाइए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये रोड है मैं, ठीक है। उसके बाद ये साइड की ये गली है और यहाँ पर जो रोड का मेन गेट रखा गया है, यहाँ पे पाँच फीट का जो है मेन गेट है गाइस, इसके नीचे से ओके। और ये डैश लाइन जो आप डॉटेड लाइन देख रहे होंगे, डैश लाइन बोलते हैं इसको, यहाँ से इधर के लिए ये शॉप दिया गया है ओके, जैसे क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है गाइस। अब यहाँ से जैसे ही एंट्री करेंगे तो ये फर्स्ट फ्लोर का प्लान है पूरा। और ग्राउंड फ्लोर का आपको बता दें कि ग्राउंड फ्लोर के लिए ये हमारे दो फ्लैट बनेंगी सिर्फ, और इधर शॉप बनेगी, और ये अपना गैलरी जो है अपना इतना मिल जाएगा एंट्री करने के लिए ओके, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखो अब यहाँ से जैसे आपने गेट से एंट्री करी है ग्राउंड फ्लोर से ओके, अब यहाँ से आप ये पूरा ओपन मिलने वाला है यहाँ तक, ठीक है, इतना ओपन मिलेगा। अब आप यहाँ से स्टेयरकेस मिल जाएगा। स्टेयरकेस में आप यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज यहाँ से आप करने वाले हैं, यहाँ से चढ़ के जाएंगे और यहाँ पे ये लैंडिंग पड़ेगी चार फीट की ओके। इससे फिर यहाँ पर आप आ जाएंगे फर्स्ट फ्लोर पे, ठीक है। आप फर्स्ट फ्लोर पर आ गए तो यहाँ पे आपको ये एरिया मिलने वाला है आठ फीट चार इंच बाई सात फीट चार इंच ओके, इतना एरिया यहाँ पे मिल जाएगा आपको, ठीक है। इसके बाद आप फर्स्ट फ्लोर पे आ गए और यहाँ से एंट्री करेंगे अपने फर्स्ट फ्लैट में। तो आप फर्स्ट फ्लैट में जैसे एंट्री किए हो तो आपको एक आपका ड्राइंग रूम मिल गया। ड्राइंग रूम का साइज आपका बारह फीट तीन इंच बाई ग्यारह फीट है, जो कि काफ़ी अच्छा है। आराम से इसमें काफ़ी अच्छे से ड्राइंग रूम के अकॉर्डिंग बना सकते हो, इसको सोफा वगैरह इधर सेटअप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ड्राइंग रूम में ही एक किचन मिलता है, जिसका साइज आपका छः फीट ग्यारह इंच बाई पाँच फीट दस इंच है, यानी आपका इस समझ सकते हैं वो सात बाई छः का ये आपका किचन होने वाला है, जिसमें आपको ये लाइट शेप में स्लैब दिया हुआ है। इसमें आपको विंडो भी मिल रहा है तीन फीट का, ठीक है।
दूसरी बात गाइस और बता दें आपको कि ये जो स्टेयर केस आपको दिखाया है, स्टेयर केस में भी यहाँ पर पूरा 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 ये जो है फुल्ली ग्लास विंडो लगने वाला है, जिससे कि ये पूरा प्रॉपर इसमें वेंटिलेशन होता रहेगा। और ये ड्राइंग रूम में आपको एक डोर के साथ ही विंडो भी अटैच दिया गया है, ठीक है। और सेकंड है जो किचन हो गया, इसके लिए वेंटिलेशन के लिए ये विंडो हो गई। इसके बाद ये आपका जो बाथरूम है, टॉयलेट, तो इसमें आप या तो आप चाहें जैसे सुविधा रहे वैसे ड्राइंग रूम में ही ज़्यादा बेटर रहता है, तो इधर आप कर सकते हैं इसका गेट, या आप बेडरूम में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका आपका टॉयलेट का साइज जो है पाँच फीट बाई पाँच फीट दस इंच है, ठीक है। इसके बाद आप अपने बेडरूम में पहुंचते हैं तो बेडरूम का साइज आपका बारह फीट दो इंच बाई ग्यारह फीट मिलता है, ठीक है। तो इसमें एक वेंटिलेशन के लिए ये विंडो दिया गया है चार फीट का फीट का पूरा, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो आपकी जो बालकनी रहेगी यहाँ से तीन फीट की, तो यहाँ से पूरा तीस फीट का बालकनी यूज कर सकते हैं आप, जिसका साइज आपको तीन फीट मिलता है। और यहाँ पर जो विंडो है अटैच आपके डोर के साथ डोर विंडो लगाया गया है तीन तीन फीट का, ठीक है। तो ये आपको बालकनी में जाने के लिए रास्ता मिल जाता है। तो ये आपका वन बी एच के पूरा हो गया। वन बी एच के का मतलब मतलब होता है guys one bedroom, one hall, one kitchen, okay, one B H K. तो आप ड्राइंग रूम या हॉल इसको बोल सकते हैं, ठीक है। अब सेकंड बेडरूम में आप चलते हैं, सॉरी सेकंड फ्लैट में। तो सेकंड फ्लैट में जैसे आपने एंट्री यहाँ से लेते हैं सीधा सीधा, तो यहाँ से एंट्री लेते हैं तो ये पूरा आपका ड्राइंग रूम है। ड्राइंग रूम आप या हॉल बोल सकते हैं, ये इसको हॉल, ठीक है। तो इसका साइज आपका सोलह फीट सात इंच बाई ग्यारह फीट है, तो जो कि काफ़ी अच्छा साइज है गाइस। फिर इससे आगे जाने पर आप देख सकते हैं यहीं से आपको एक किचन मिलता है। किचन का साइज आपका छः फीट दस इंच बाई छः फीट का है, जो कि यानी सात फीट बाई छः फीट मान सकते हैं। इसके वेंटिलेशन के लिए गाइस यहाँ पे विंडो दिया गया है, लेकिन वो सॉरी यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए ये विंडो दिया गया है क्योंकि इधर आदर की प्रॉपर्टी है तो इधर विंडो नहीं दे सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे साफ्ट दिया गया है आपको दो फीट बाई तीन फीट का, तो जिसमें तीन फीट का इधर भी विंडो लग जाएगा, इधर भी विंडो लग जाएगा। तो आपका जो है ड्राइंग रूम का और किचन का दोनों का वेंटिलेशन प्रॉपर होता रहेगा, ठीक है। ओ टी एस का मतलब होता है गाइस ओपन टू एस का, इसमें कोई भी स्लैब नहीं डलेगी। आगे जाने पर आपको यहाँ से बेडरूम में एंट्री मिलती है, ये आपको गेट लगाया गया है। तो बेडरूम में जाने के बाद आपका बेडरूम का साइज बारह फीट दो इंच बाई दस फीट दस इंच है इसका, ठीक है। तो इसमें आपको टॉयलेट बाथरूम मिलता है, कंबाइंड है। इसको जो है साइज पाँच फीट बाई छः फीट है। तो इसके वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे ये वेंटिलेटर दिया गया है गाइस।
इसके बाद आपको बालकनी में एक्सेस करने के लिए यहाँ पे डोर दिया गया है, उसके साथ में ही विंडो मिलता है वेंटिलेशन के लिए। तो यहाँ से जो इस फ्लैट में रहने वाले को यहाँ से यहाँ तक का पूरा बालकनी यूज कर सकता है, ठीक है। अब वो बात करें तो जिस तरह से आपके ये दो फ्लैट डिजाइन किए गए हैं, सेम यहाँ से अगर आप देखें तो ये इसको मिरर इमेज लिया गया है। तो इस स्टेयर केस के बीचों बीच से ये जो वॉल गई है यहाँ से जो कि ये पूरा मिरर इमेज है, तो सेम दोनों फ्लैट ये जो फ्लैट है वो इधर भी बनाए गए हैं। तो गाइस जैसे आपने ये दो फ्लैट समझे हैं तो उसी तरह से ये तीसरा हो जाएगा। यहाँ से ये इसका ड्राइंग रूम हो जाएगा, किचन हो जाएगा, ये बाथरूम है, ये बेडरूम हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चौथा जो आपका है वन बी एच के का, तो ये आपका हॉल हो गया, ये बेडरूम ये वाला हो गया, और ये किचन, ये बाथरूम, टॉयलेट बाथरूम, ठीक है। तो इस तरह से ये वाला स्टेयरकेस जो है तो मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग के लिए इस तरह के स्टेयरकेस यूज किए जाते हैं, बनाए जाते हैं, डिजाइन किए जाते हैं। तो ये क्या होता है, ये गाइस कंटिन्यूस होते हैं कि यहाँ से आप एंट्री करते हैं, यहाँ से घूम के फर्स्ट फ्लोर पे पहुँच गए, फिर यहाँ फर्स्ट फ्लोर से एंट्री करते हैं, यहाँ पर जाके सेकंड फ्लोर पे पहुँच जाते हैं। इस तरह से ये कंटिन्यूस होते हैं स्टेयरकेस। इस स्टेयरकेस को डॉग लेग स्टेयरकेस बोलते हैं, हिंदी में इसको कुत्ता टांग जीना कहते हैं। गाइस ऐसे ही लेटेस्ट प्लान और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस। ऐसे ही वीडियो और भी मिलेंगे आपको हमारे चैनल पर, तो जाके आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, सारे वीडियो का लिंक पड़ा हुआ है, वहां से आप वीडियो देख सकते हैं, वेट कर सकते हैं। अगर आपको अपना चैनल वो बनवाना है प्लान तो भी हमें हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much दोस्तों watching this video till end. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लान के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।